स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, जब आप इग्नू से कोई भी कोर्स या फिर प्रोग्राम कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका ओरिजिनल Marksheet, Provisional Certificate और ओरिजिनल डिग्री आपको कब और कैसे मिलता है, इसके लिए आपको क्या करना होता है, और साथ ही में आपका ओरिजिनल डिग्री, Marksheet और Provisional Certificate होता कैसा है, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको सभी जानकारी सही सही और अच्छे से मिल सके। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इग्नू से रिलेटेड सभी जानकारी आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। आप इग्नू से जो भी प्रोग्राम या फिर कोर्स कर रहे होते हैं और आपका जब कोर्स कंप्लीट हो जाता है और आपके ग्रेड कार्ड में आप इग्नू से जो भी प्रोग्राम कर रहे हैं ग्रेड कार्ड में इस तरीके से सभी कुछ अपडेट हो जाता है। आपके हर एक सब्जेक्ट के आगे जो है यहाँ पर इस तरीके से कंप्लीटेड लिखा हुआ आ जाता है। तब जो है आपको सबसे पहले Provisional Certificate दिया जाता है और Marksheet दिया जाता है। साथ ही में आप इस बात का भी ध्यान रखिए, आप अपने अकाउंट में लॉगिन करते हैं तो आपके पास जितने भी सब्जेक्ट होते हैं, जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, जितने भी सब्जेक्ट है वो सभी जो आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट होने चाहिए। आपके असाइनमेंट के और आपके थ्योरी के एग्जाम अपडेट होने चाहिए और साथ ही में सभी के आगे जो इस तरीके से कंप्लीटेड लिखा हुआ होना चाहिए, तो जो है आप ओरिजिनल डिग्री पाने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। जिस दिन आपके ग्रेड कार्ड में आपके सब्जेक्ट का सभी डिटेल जो है यहाँ पर इस तरीके से कंप्लीटेड लिखा हुआ आ जाता है, आपके असाइनमेंट के मार्क्स और थ्योरी के मार्क्स अपडेट हो जाते हैं, तो उसके पंद्रह दिनों के अंदर जो है बाय पोस्ट आपके घर पर आपका Provisional Certificate और Marksheet भेज दिया जाता है। बात करते हैं कि आपका Provisional Certificate और Marksheet दिखने में कैसा होता है। जो आपका Provisional Certificate होता है जो बाय पोस्ट आपके घर पर भेजा जाता है वो कुछ ऐसा होता है। और यहाँ पर सबसे पहले जो है सर्टिफिकेट का नंबर लिखा हुआ रहता है, यहाँ पर सीरियल नंबर रहता है और यहाँ पर आपका नाम लिखा हुआ रहता है, यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर और आप इग्नू से जो भी प्रोग्राम कर रहे होते हैं वो प्रोग्राम का यहाँ पर नाम लिखा हुआ होता है पूरा डिटेल में। और आपका एग्जाम जिस भी सेशन में होता है एग्जाम का सेशन लिखा हुआ रहता है और साथ ही में यहाँ पर जिस दिन भी आपका ये सर्टिफिकेट इशू किया जाता है उस दिन का डेट रहता है और यहाँ पर रजिस्ट्रार के सिग्नेचर होते हैं। और ये सर्टिफिकेट जो आपका यानी कि आपका ये Provisional Certificate only one year के लिए वैलिड होता है अगले कॉन्वोकेशन तक। ये कॉन्वोकेशन क्या है ये अभी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। यानी कि जब तक आपका ओरिजिनल डिग्री आपको नहीं मिल जाता है तब तक ये आपका Provisional Certificate वैलिड रहता है। इस Provisional Certificate का इस्तेमाल आप कहीं और एडमिशन लेने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और साथ ही में आप किसी और कामों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जहां पर आपको ओरिजिनल डिग्री देना होता है वहां पर जो है आप इस Provisional Certificate का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब बात करते हैं कि जब आपका Provisional Certificate और Marksheet आपके घर पर भेजा जाता है तो आपका Marksheet दिखने में कैसा होता है। तो आपका Marksheet देखने में कुछ ऐसा होता है। सबसे पहले यहाँ पर इग्नू का लोगो रहता है, यहाँ पर नाम लिखा हुआ रहता है और साथ ही में ये Marksheet जो है इग्नू के हेडक्वार्टर मैदानगढ़ी यानी कि न्यू दिल्ली से भेजा जाता है, तो यहाँ पर वो भी लिखा हुआ रहता है। और आप इग्नू से जो प्रोग्राम कर रहे होते हैं वो लिखा हुआ रहता है। यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट का नंबर लिखा हुआ रहता है, यहाँ पर आपका इनरोलमेंट नंबर रहता है, यहाँ पर आपका नाम और एड्रेस लिखा हुआ रहता है और साथ ही में यहाँ पर ये किस दिन इशू किया गया है उस दिन का डेट रहेगा और आपका एग्जाम कौन से सेशन में हुआ है यहाँ पर इस तरीके से ये भी लिखा हुआ रहेगा। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपके मार्क्स का सभी डिटेल रहता है जैसे यहाँ पर लिखा गया है। यहाँ पर आपके असाइनमेंट का मार्क्स रहता है और साथ ही में आपके थ्योरी एग्जाम का भी मार्क्स यहाँ पर लिखा हुआ रहता है जिसके यहाँ पर लिखा गया है। और नीचे करेंगे तो यहाँ पे मार्क्स का सभी डिटेल रहेगा और यहाँ पर साथ ही में टोटल में से आपको कितने मार्क्स मिले हैं वो यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा और साथ ही में यहाँ पर परसेंटेज भी लिखा हुआ रहेगा और आपका डिवीजन क्या आया है यहाँ पर डिवीजन लिखा हुआ रहेगा और आप इग्नू से जो प्रोग्राम कर रहे हैं यहाँ पर प्रोग्राम का नाम लिखा हुआ रहेगा जैसे यहाँ पर भी लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पर सिग्नेचर रहेगा। तो ध्यान रखिए जब आप इग्नू से अपना प्रोग्राम कंप्लीट कर लेते हैं आपके थ्योरी एग्जाम का, असाइनमेंट का, सभी का मार्क्स जो आपके ग्रेड कार्ड में लिखा हुआ आ जाता है, इस तरीके से कंप्लीटेड लिखा हुआ आ जाता है। तो आपका Provisional Certificate और Marksheet जो है बाई पोस्ट आपके घर पर भेज दिया जाता है। जिस दिन यहाँ पर इसको अपडेट किया जाता है उसके तकरीबन पंद्रह दिनों के अंदर जो है आपका Provisional Certificate और आपका Marksheet बाई पोस्ट आपके घर पर भेज दिया जाता है। और अब बात करते हैं कि जो आपका ओरिजिनल डिग्री होता है वो आपको कैसे मिलता है और इसके लिए आपको क्या करना होता है और ये दिखने में कैसा होता है। तो सबसे पहले ओरिजिनल डिग्री लेने के लिए आपको अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। कॉन्वोकेशन के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। कॉन्वोकेशन के लिए आप रजिस्ट्रेशन जो है ऑनलाइन करवा सकते हैं इग्नू के इस वेबसाइट पर। और आपको कॉन्वोकेशन के लिए जब आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो आपको जो है छह सौ रुपए फीस भी पे करना होगा। ये फीस जो है आपको ऑनलाइन पे करना होगा। आप इग्नू से जो भी प्रोग्राम कर रहे हैं तो आपको जो है ओरिजिनल डिग्री लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना होता है और रजिस्ट्रेशन फीस जो है आपको छह सौ रुपए सिक्स हंड्रेड रुपीज ऑनलाइन पे करने होते हैं। तो आप इग्नू से जो भी प्रोग्राम कर रहे हैं, जैसे ही आपका प्रोग्राम कंप्लीट हो जाता है और आपका ओरिजिनल डिग्री जो भी होता है, ओरिजिनल डिग्री लेने के लिए आपको सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होता है और छह सौ रुपए ऑनलाइन फीस पेमेंट करना होता है। तो अगर आपका डिग्री कंप्लीट हो चुका है तो आप जो है अपना कॉन्वोकेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं जब भी रजिस्ट्रेशन का लिंक एक्टिवेट किया जाता है। फिलहाल अभी यहाँ पर कोई भी लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया है जब मैं यहाँ पर अभी वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और जैसे ही आप कॉन्वोकेशन के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उसके तकरीबन जो है चालीस से पैंतालीस दिनों के भीतर जो है आपका ओरिजिनल डिग्री बाय पोस्ट आपके घर पर भेज दिया जाता है। और अगर चालीस से पैंतालीस दिनों के भीतर जो है आपके घर पर ये बाय पोस्ट नहीं आता है तो आपका जो भी रीजनल सेंटर है आप अपने रीजनल सेंटर से भी अपने ओरिजिनल डिग्री को कलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि रीजनल सेंटर से भी आप अपना ओरिजिनल डिग्री जा करके ले सकते हैं। साथ ही में जब आप कॉन्वोकेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो इग्नू के तरफ से जो है सेरेमनी का आयोजन किया जाता है, तो आप जो है सेरेमनी में भी जा सकते हैं और वहां भी आप अपना ओरिजिनल डिग्री प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आप सेरेमनी में नहीं जाना चाहते हैं तो आपका जो ओरिजिनल डिग्री है वो बाय पोस्ट आपके घर पर भेज दिया जाता है। पर ओरिजिनल डिग्री लेने के लिए आपको जो है रजिस्ट्रेशन करवाना ही होगा, छह सौ रुपए फीस ऑनलाइन पे करना ही होगा। और अब बात करते हैं कि आपका ओरिजिनल डिग्री दिखने में कैसा होता है। तो आपका ओरिजिनल डिग्री दिखने में कुछ ऐसा होता है। सबसे पहले यहाँ पर सीरियल नंबर लिखा हुआ रहता है और यहाँ पर आपका इनरोलमेंट नंबर लिखा हुआ रहता है। सिक्योरिटी के लिए मैंने यहाँ पर कुछ चीजों को ब्लर कर दिया है और यहाँ पर इग्नू का नाम लिखा हुआ रहता है। साथ ही में यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा प्रमाणित किया जाता है कि, और आपका जो नाम रहेगा वो नाम यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा को निर्धारित पाठ्यक्रमों को पूरा करने और आप जिस भी सेशन में एग्जाम देंगे वो यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा कि परीक्षा उत्तीर्ण करने पर स्नातकोत्तर उपाधि। आप इग्नू से जो भी प्रोग्राम कर रहे हैं, प्रोग्राम आपका जो कंप्लीट हो गया है वो यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा। और साथ ही में अगर आपका कोई डिवीजन आता है तो यहाँ पर इस तरीके से डिवीजन भी लिखा हुआ रहेगा। और नीचे करेंगे तो यहाँ पर इग्नू का लोगो लगा रहेगा और यहाँ पर रजिस्ट्रार के सिग्नेचर रहते हैं और यहाँ पर इग्नू के जो भी वाइस चांसलर रहते हैं उनका सिग्नेचर रहता है। और आपका जो ओरिजिनल डिग्री है वो इग्नू के हेडक्वार्टर की तरफ से जारी किया जाता है जो कि न्यू दिल्ली में है, तो यहाँ पर न्यू दिल्ली लिखा हुआ रहेगा। और ये आपका सर्टिफिकेट जिस दिन भी जारी किया गया है उस दिन का यहाँ पर डेट लिखा हुआ रहेगा। और बाकी आपका जो ओरिजिनल डिग्री है वो दिखने में कुछ ऐसा होता है और जो आपका Marksheet है वो दिखने में कुछ ऐसा होता है और साथ ही में जो आपका Provisional Certificate है वो दिखने में कुछ ऐसा होता है। तो इस वीडियो के माध्यम से आपके काफी डाउट क्लियर हो गए होंगे। यदि अब भी आपका कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर आप हमसे इंस्टाग्राम पर डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।